प्यारे मित्रों एवं प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था पर युद्ध का प्रभाव। जैसे मित्रों, हम आपको बता चुके हैं कि आज के समय में कमजोर राष्ट्र वर्तमान युद्धों को नहीं लड़ सकते, क्योंकि वर्तमान युद्ध आर्थिक है, युद्ध सामग्री अत्यंत महँगी है, जिसकी अर्थव्यवस्था कमजोर है वो आज का युद्ध नहीं लड़ सकता। अब युद्ध पर प्रभाव, तो सीधी सी बात वही है कि अगर आज का युद्ध होता है तो इतने सारे युद्ध यंत्र समाप्त होंगे, टूटेंगे, फटेंगे, बहुत सारी बर्बादी आएगी। तो सीधी सी बात है कि अर्थव्यवस्था पर उसका प्रभाव पड़ेगा, अर्थव्यवस्था हमारी कमजोर होना ही होना है। आज हम लोग, हो सकता है अब ये युद्ध के ऊपर निर्भर करता है कि हम लोग आज से कितने वर्ष हम लोग पीछे पहुँच जाएँगे। ठीक, चलिए देख सकते हैं। पहला पॉइंट है अथाह धन व्यय होता है। इसमें कोई नई चीज़ नहीं बताना है, क्योंकि युद्ध उपकरण इतने महँगे हैं, करोड़ों में, अरबों खरबों में रक्षा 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 सौदा होते हैं, रक्षा समझौते होते हैं, टेक्नोलॉजी का समझौते, टेक्नोलॉजी समझौते या अच्छा उपकरणों के समझौते, जो भी होते हैं करोड़ों में होते हैं, तो अथाह धन तो व्यय होगा ही। और युद्धरत राष्ट्र आर्थिक दृष्टि से कई दशक पीछे पहुँच जाते हैं। अर्थात जब इतना सारा जो राष्ट्र की जो आय है, जो जीडीपी है, इतना सारा धन अगर व्यय हो जाता है तो राष्ट्र तो पीछे पहुंचेगा ही। और युद्ध में धन व्यय एवं धन की आवश्यकता से महँगाई बढ़ती जाती है, सत्य बात है। और नागरिकों को भुखमरी एवं अन्य संकटों से भी गुजरना पड़ सकता है। नागरिक आवश्यकताओं की चीजें मिलना कम हो सकती हैं या बंद भी हो सकती हैं, क्योंकि नागरिक आवश्यकता की चीज़ों या अधिकांश धन को युद्ध सामग्री की ओर मोड़ दिया जाता है। ठीक, अर्थात जो कंपनियाँ हमारी नागरिक आवश्यकता की चीज़ों का निर्माण करती हैं, युद्ध काल में वही कंपनियाँ जो भी निर्मित करती हैं वो सैनिकों के लिए करती हैं, युद्ध के लिए करती हैं। अगला है राष्ट्र पर ऋणों का भार बढ़ सकता है। भाई जैसा युद्ध होगा वैसे ही ये व्यवस्था होगी, लंबा युद्ध होगा तो लंबा कर्जा हो जाएगा युद्ध लड़ने के लिए। मुद्रा स्फीति बढ़ जाती है, क्योंकि अधिक मुद्रा की छपाई के कारण मुद्रा की कीमत कम हो सकती है। ठीक, जहाँ महँगाई हुई मुद्रा की कीमत अपने आप कम हो गई। जनता पर करों का बोझ बढ़ जाता है। कहने का मतलब जनता से ही तो पैसा की उगाही होती है जो युद्ध में प्रयोग किया जाना होता है। जनता ही, जनता पर विभिन्न प्रकार के कर लगाया जा सकता है, टैक्स लगाए जा सकते हैं, जनता से चंदे के रूप में युद्ध के लिए मांगा जा सकता है। तो इससे जो है जनता पर करों के रूप में बोझ उनका बढ़ सकता है। सुविधाओं में कमी आती है। यूँ कहा जा सकता है कि जैसे हो सकता है जो हम लोगों के ज़रूरत की चीज़ें जो अभी तक बराबर इफराद हैं शांतिकाल में, हो सकता है कम हो जाए। कुछ समय ऐसा भी हो सकता है अगर युद्ध लंबा खींचा जाता है तो हो सकता है नागरिक ज़रूरतों की चीज़ें मिलना भी बंद हो जाए। यूँ कहा जाए कि हफ्ते में एक दिन साबुन लगाइए आप, हफ्ते में एक दिन तेल का आपको मिलेगा। कपड़े कम पहनिए, सस्ते वाले पहनिए, कपड़ों की बर्बादी मत कीजिए। तो कहने का मतलब सुविधाओं में भी कमी आ सकती है। अगर यंत्रीकरण युद्ध ज़्यादा चला तो ये भी हो सकता है पेट्रोल और डीजल भी मिलना बंद हो जाए। ठीक है, चलिए। और बमबारी होने से औद्योगिक संस्थान भी के संस्थानों के भी नष्ट होने का खतरा होता है, ये सत्य बात है, क्योंकि ऊपर से ये दिखाई तो पड़ता नहीं कि जिन उद्योगों पर बमबारी करना है वो सैनिक सामग्री बनाने वाले उद्योग हैं या नागरिक सामग्री, या उद्योग हैं या कहीं कोई और चीज़ है, या चीनी मिल की फैक्ट्री है या आटे मिल की फैक्ट्री है, तो ये चीज़ें वहाँ से दिखाई नहीं पड़ती। और एक राष्ट्र जो है दूसरे को बर्बाद करने के लिए उसके हर प्रकार के संस्थानों का को नष्ट करना चाहता है। ठीक, चलिए। शीत युद्ध की असीमित आवश्यकताओं ने सोवियत संघ की शक्ति को समाप्त करके उसे पंद्रह भागों में विभाजित कर दिया। ये नई बात नहीं है, इससे आप सब लोग परिचित ही हैं। तथा प्रथम एवं द्वितीय विश्व युद्ध ने ब्रिटेन की कमर तोड़ दी, उसे अमेरिका का पिछलग्गू बनने के लिए बाध्य होना पड़ा। वही ब्रिटेन जिसने कभी अमेरिका पर भी कब्जा जमा के रखा था, अमेरिका को भी अपना उपनिवेश बना के रखा था। आज भी राष्ट्रमंडल के जो भी देश हैं, लगभग तिरपन चौवन तिरपन कंट्री हैं शायद, या चौवन कंट्री हैं, वो सभी जो है अमेर कभी ब्रिटेन के गुलाम रहे हैं। भारत भी उन्हीं में से एक था। अब आप सोचिए, द्वितीय विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध में विश्व का सबसे ताकतवर राष्ट्र ब्रिटेन, इन दोनों विश्व युद्धों को बेचारे ने क्या झेला, उसकी कमर इस तरह टूट गई कि आज की कंडीशन आप देख रहे हैं ब्रिटेन की, अमेरिका के सामने बहुत पीछे हो गए, यहाँ तक कि वो लगभग तीसरे चौथे नंबर पर आ गया। अमेरिका अमेरिका हो गया, सोवियत संघ हो गया, चाइना हो गया, भारत अब तो पांचवें छठवें नंबर पर वो चला गया, जबकि प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध में वो विश्व की एक महान शक्ति था, प्रथम शक्ति या विश्व शक्ति महाशक्ति ब्रिटेन ही था। ठीक है मित्रों, उम्मीद करते हैं ये छोटा सा पार्ट जो है आपकी समझ में आया होगा। ठीक है, अब ज़्यादा इसको लंबा नहीं करेंगे और इससे ज़्यादा हमारा अगला पार्ट है। ठीक है, चलिए, खुश रहिए, पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए।